हिमाचल प्रदेश में महीलाओं को 1500 रुपय देने के लिए फर्म भराए जा रहे हैं सरकार ने महीलाओं को 1500 रुपय देने की घोशना कर दी है गाउस तर पर जितने भी तैसिल कल्याण अधिकारीयों के जो कारेला है वहाँ पर महीलाओं की समय कतारे लग चुकी है लाखों फार्म जो है वो जमा भी हो चुके हैं और महिलाओं को उमीद है कि अपरेल महीने से जैसे सरकार ने कहा है मुख्यमंत्री ने कहा है पंदरा सौर उपये मासिक तोर पर महिलाओं को मिलने शुरू हो जाएंगे लेकिन यहां आदर चुनाव आचार सहीता भी जो है वो लग चुकी है पूरे देश में आचार सहीता लगी है और सवाल यह खड़ा ओगया है कि जब आदर चुनावा चार सहीता लग चुकी है तो ऐसे में महिलाओं के खाते में क्या अपरेल महीने से पंदरा सो रुपए की राशी जो है वो आनी शुरू हो जाएगी ये खुद में एक बड़ा सवाल यहां पर खड़ा हो गया है क्योंकि डारेक्ट बेनिफिट जो है वो आजार सहीता के उलंगन में आता है आचार सहीता के दाएरे में आता है ऐसे में महिलाओं को जो है वो इंतजार करना पड़ सकता है अलाग कि इस पर अब चर्चा जो होने لगी उनके साथ 15-4 करे की उन्होंने 15-100 रुपए देने का ऐलान कर रखा है और बजट की और गोशना भी जो है वो इस पर हो चुकी है अधी सूचना जारी हो चुकी है ऐसे में इस आदेश को लागू किया जाए तो अभी चुनावा योग के पास सरकार जाएगी या नहीं इस संबंद ब्यादिकारियों से भी हमने जो चर्चा किया उनका भी कहना है कि अब आचार सहीता लगी है और आचार सहीता के चलते जो है वो डारेक्ट बेनिफिट किसी को सीधे रूप से नहीं दिया जा सकता है गुदर हिमाचल प्रदेश के जो बिजली बोड के करमचार था मगर मामला अभी भी लटका हुआ है इससे बिजली बोड करमचारियों में जो है वो नाराजगी काफी जादा बढ़ चुकी है ओपिएस इन करमचारियों को नहीं दिये जाने के पीछे आखिर कारण क्या है यह भी अब तक जो है वो साफ नहीं हो पा रहा है खुद करम करμचारी नेता इसको लेकर परिशान है क्योंकि क्ne việc करम तरपर वो मामले को जो है वो ऑगे बढ़ा चुके थे अब आचार सहाहिता जो है वो लागू ओ सप्सक्राय है और चार सहींता के बाद उसके खत्म होने के बाद ही जो है वो औ प्यस पर आगामी चर्चा जो हो सकत हैं बजट में करमचारियों को LTC की सुविदा के बारे में मुख्यमंत्री ने गोशना की थी जिस पर आदेश जारी कर दिये गए हैं अब कार्यकाल में दो बार LTC करमचारी ले सकेंगे यानि एक करमचारी अपने पूरे कारेकाल में दो बार LTC की सुविदा ले सकता है जिसने एक बार ये सुविदा जो है वो पहले ले लिए वो दूसरी बार फिर से अपलाई कर सकता है इसमें ट्रैवलिंग का पूरा खर्चा जो है वो सरकार करमचारियों को देती हैं बागी विधायकों की बात करें तो छे विधायकों को पैसा नहीं मिल पाएगा यह पैसा है बजट विधायक शित्र विकासनीदी का है जिसकी गोशना बजट में मुक्खे मंतरी ने की थी कि पहली अपरैल से इसे बढ़ा दिया जाएगा इसे बढ़ाने का एलान हुआ था इस पर योजना विभाग ने आदेश जारी कर दी हैं पिछले कल जो आदेश हुए हैं उसमें विधायकों को 2 करोड 10 लाख रुपए की जगा अब 2 करोड 20 लाख रुपए की राशी जो है वो मासिक तोर पर मिलेगी इसमें 10 लाख रुपए सुजानपूर बढ़सर धरमशाला और लाहुलस्पिती विधानसवा क्षेत्रों को में उपचुनाव घोशित हो गए और वहां फिलाल विधायक नहीं है इसलिए विधायकों को यह निदी जो है वो फिलाल 2-3 महीने जो है वो नहीं मिल पाएगी और ऐसे में अभी यह भी स्कास में यह पैसा जो है वो खर्च होता है लोग सवा चुनावों की अधर चुनावाचार सहीता लगने के चलते हिमाचल प्रदेश में हजारों भरतियां भी जो है वो फिलाल टल गई है जिसमें टीजीटी है जेबिटी है कंप्यूटर शिक्षकों की भरतियां है वो परिणाम भी अब जून महिने में निकलेगा वहीं कंप्यूटर साइंस प्रवक्ता के 985 पदों को भरने पर भी फिलाहाल जो है वो आगामी कारवाई नहीं हो पाएगी तो आचार सहीता लगने के बाद कई तरह की पाबंदिया लगी है राजनितिक दलों उम्मीद्वारो अधिकारियों के लिए नियम जारी हुए है राजनितिक दल और उम्मीद्वारों के लिए रात 10 बजे से प्राता 6 बजे के बीच लाउड स्पीकर का इस्तेमाल नहीं करने का नियम है किसी के घर पर उसकी अनुमती के बीना जो है वो पोस्टर बैनर या जंडा नहीं लगा सकते हैं राजनितिक दल मधातां को मदान के इंडर तक पहुंचने के लिए अपनी गाड़ी की सुविदा भी नहीं देंगे मधाता को अपने पक्ष में मदान करने के लिए ड्राया या धंकाया नहीं जा सकता है धार्मिक स्थालों का चुनाव परचार के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है तो इस तरह की बात कहीं की है इसके अलावा अधिकारियों के लिए जो नियम है उसमें किसी सरकारी अधिकारी कर्मी की ट्रांसफर जो है वो नियुक्ती ट्रांसफर या फिर नियुक्ती अभी नहीं हो सकती यहीं तबादला करना बेहर जरूरी है तो च सरकारी बवनों में पी-म मुख्यमंत्री मंत्री राजनितिक व्यक्तियों के फोटो लगाना भी जो है वो निशेद होगा सरकार की उपलब्दियों वाले प्रिंट इलेक्ट्रोनिक और अन्या मीडिया में विग्यापन भी जो है वो इस वक्त नहीं दिये जा सकते हैं मंत्रि किसी भी रूप में किसी भी वित्य अनुदान की घोशना जो है वो नहीं करेंगे और नहीं कोई किसी तरह का वाइदा किसी के साथ कर सकते हैं किसी परियोजनाओं या योजनाओं की अधार्चिला भी नहीं रखेंगे सड़क बनवाने पीने के पानी को लेकर काम शुरू क गरवाने का वादा भी नहीं कर सकते हैं अपने जो म अधिकारी के दोरे के समय चुनाव परचार जो है वो नहीं करेंगे परचार के लिये सरकारी वाहनों का जो इस्तेमाल है वो नहीं होगा ना ही कोई सरकारी सुक्सूविदा वो भोग सकते हैं सरकारी खर्च पर चुनावी रैली या चुनाव परचार जो है वो नहीं किया जा सकता है सरकारी वानों का इस्तेमाल सिर्फ अपने निवास से लेकर दफ्तर तक ही उनको करना पड़ेगा सरकारी खर्चे पर कोई प्रॉपर्टी या इफ्तार पार्टी का आयोजन नहीं कर सकते हैं सत्तादारी पार्टी सरकारी पैसे से सरकार के काम का परचार परसाद जो है वो नहीं करेगी विदायक या मंतरी अपने विकास फंड से कोई नई राशी जो है वो जारी नई कर सकते हैं इस तरह की तमाम सारी पाबंदियां जो है वो इस वक्त आदर्श चुनावाचार सहिंता के तहत हिमाचल प्रदेश में लागू कर दी गई है हिमाचल प्रदेश की छोटी काशी कही जाने वाले मंडी में आज भुकंप के जटके महसूस किये गए हैं रिक्टर पैमाने पर अगर देखें तो 2.9 जो है वो इसकी तिवरता मापी गई है मंडी जो है वो भुकंप का केंदर रहा सुबह 8 बज कर 4 मिनट पर ये जटके महसूस किये गए हैं भुकंप से किसी भी तरह का नुकसान जो है वो वहाँ पर नहीं देखा गया है लेकिन जटके लोगों ने जरूर महसूस किये हैं वहीं हिमाचर परदेश में मौसम की बात करें तो फिर से एक बार पस्चीमी विक्षोब जो है वो सक्रिया हो गया है परदेश में 21 से 23 मार्च तक बारिश और बरबारी बताई गई है चोटियों पर 18 और 19 मार्च को भी मौसम खराब रहेगा अधिक्तम और न्यूंतम तापमान में उच्छाल जरूर आया है लेकिन बारिश होने से तापमान में गिरावट का पूरवा नुमान यहां पर दिया गया है बागवानी के लिए ये इस तरह का मौसम पूरी तरह से नुकसान दायक साबित हो सकता है मौझूदा समय में स्टोन फूरूट में लावरिंग चल रही है तापमान में गिरावट से जो है वह सेट्न प्रकरिया नुकसान हो सकता है तो इस तरह से बागवानी प्रुभावित हो सकती है बारिश और बरबारी का अंदेशा जो है यहां पर जताया गया है